चोहान को हटा दिया गया, वसंदरा राजे को हटा दिया गया, डॉक्तर रमन सिंग को हटा दिया गया अजकल मद्यप्रदेश के पूर्वुसियंग, शिवरा सिंग चोहान को काफी आद कर रहे हैं, अपने बयानों में शिवरा सिंग चोहान का काफी जिक्र कर रहे हैं, आखिर क्या कुछ कह रहे हैं, केजरीवाल आपको विस्तार से इस रिपोर्ट में हम बताएंगे, नमस्कार आप देख रहे हैं दखाबरदार न्यूस और मैं हूँ आपके साथ हंजरा, देखिए खले ही मद्यप्रदेश में लोगसबा चुनाब के लिए मतदान ख़जों हो गए हैं, चार जून को नतीजों का इंतिजार सभी को हो, लेकिन देश के दूसरे हिस्तों में अभी भी मत मतदान होना बाती है, आपको बता दे कि साथ प्रेज़ेज में उने वाले देश के लोगसबा चुनाब हैं, उसका अंतिम मतदान एक जून को होगा और चार जून को नतीज़े आएंगी, इस बीच हाल भी में दिल्नी के सियम, अर्विन केजरिवाल जो जेल से जमानत पर अर्विन केजरिवाल जील से बाहर आने के बाद करते हुए दिखाई दे रहे हैं, इसी कड़ी में एक प्रेस कॉन्फरेंस में अर्विन केजरिवाल ने मध्यपदेश के पूर्व सियम और विदिशा लोगसबा सीट से बीजेपी के प्रत्याशी शिवरा सिंग चोहान को आपको बता दे के अर्विन केजरिवाल ने बीजेपी के ऊपर निसाना साधा और कहा कि शिवरा सिंग चोहान को हटाया गया वसंद्रा राजे और रमन सिंग को हटा दिया गया देविन्द फड़नवीज को खत्म कर दिया गया घट्टर को खत्म कर दिया गया एक एक करके सब को खत्म कर दिया गया योगी आदितनाद को उन्होंने हटाने का मन बना लिया है आपको बता दे कि अर्विन के जिवान लगाता बीजेपी की उपर निसाना साथ रही है कि अगर देश में बीजेपी की वात्ती होती है तो ऐसे में प्रधान मंत्री मोधी को हटा दिया जाएगा इतना ही नहीं वैया भी कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि उत्तरपदेश के मुखी मंत्री योगी आदितना जो कि मुखी मंत्री के पदपर है उन्हें भी हटा दिया जाएगा इसके लिए उन्होंने उधारन के तौर पर मध्यपदेश के पूर्वसियम शिवरा सिंग चोह को मुखी मंत्री दोबारन नहीं बनाए गया उनकी जगा डॉक्तर मोहन यादब को मुखी मंत्री बनाए गया इसी के ऊपर से आपको बता दे कि अर्विंद केजरिवाल जो है वैं बीजेपी के ऊपर निक्ताना साथते हूए दिखाई दे रहे हैं फिलहाल आप को लेकर क्या सोचते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बता है और मद्यपदी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं दा खबरदार न्यूज के साथ